हमने देख लिया India जापान। अब mains पेपर टू 2019 में उन्होंने एक प्रश्न और पूछा था, India USA. What introduces friction in the ties between India and United States is that Washington is still unable to find for India a position in its global strategy which would satisfy India's national self-esteem and ambition. Explain with suitable examples. भारत और अमेरिका के संबंधों में खटास का कारण ये है कि वाशिंगटन में बैठे उनके नीति निर्माण करने वाले अपनी वैश्विक रणनीति में अभी तक भारत के लिए कोई ऐसा स्थान खोज नहीं पाए जो कि भारत के आत्म सादर, सेल्फ एस्टीम और महत्वाकांक्षा को संतुष्ट कर सके। आप उदाहरणों के साथ इसको स्पष्ट करिए। 15 मार्क 250 वर्ड्स। इस टाइप के क्वेश्चन पहले भी पूछे गए हैं कि कैसे यूएसए की पॉलिसी से भारत को असर होता है। 2018 में UPSC ने पूछा कि यूएसए और ईरान के बीच जो न्यूक्लियर पैक की कंट्रोवर्सी चल रही है उससे भारत के हितों को क्या असर हो रहा है और भारत ने इसमें क्या करना चाहिए। 2013 में पूछा कि ये यूएसए, आप जानते हैं उन्होंने अफगानिस्तान में international security assistant force ISAF जो पूरा मिला के बनाया था उसमें से वो अब निकलना चाहते हैं, वो धीरे-धीरे फोर्स विड्रॉ कर रहे हैं, तो उससे पूरे रीजन में सिक्योरिटी पर क्या इम्प्लीकेशन हो रहा है और उसमें भारत को क्या-क्या चैलेंजेस आ सकते हैं, हमने क्या करना है। So again American policies affecting Indian interest, ऐसे प्रश्न पहले भी पूछे गए हैं। यहाँ पर प्रश्न ये है कि भारत और यूएसए वैसे तो मित्र है लेकिन उनके संबंधों में कुछ खटास है, देर आर सम फ्रिक्शंस, उसके क्या कारण है हमने एक्सप्लेनेशन करना है विथ एग्जाम्पल्स। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन ओरिजिन, तो यहाँ पर भी टेम्पलेट आपके पास रेडी होना चाहिए कि India US relation world war two के बाद क्या हुआ, कोल्ड वॉर में क्या हुआ, एलपीजी रिफॉर्म्स के बाद क्या चल रहा है। देन बॉडी पार्ट वन, वहाँ पर आप बात करें country based some frictions, China, Pakistan, Afghanistan, Iran, Syria, Saudi Arabia, Cuba, Venezuela, इन सब के बारे में यूएस पॉलिसी मेकर की अपने स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट होंगे, लेकिन वहाँ पर भारत की क्या प्लेस होनी चाहिए वो डिसाइड नहीं कर पाते हैं, एज अ रिजल्ट हमारे संबंधों में कुछ खटास आ जाती है। बॉडी पार्ट टू में आप लिखेंगे इश्यू बेस्ड फ्रिक्शंस, यहाँ पर मैंने फ्रैक्शन लिखा है, ये स्पेलिंग मिस्टेक है, फ्रिक्शन होना चाहिए। खैर इश्यू बेस्ड हमारे बीच में खटास कब आ जाती है? वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में trade subsidy, intellectual property right, USA की कुछ और इंटरेस्ट होते हैं, हमारे कुछ और इंटरेस्ट होते हैं। यूएसए वाले रिलीजियस फ्रीडम की बात करते हैं, वेपन एक्सपोर्ट की बात करते हैं, तो अगेन कुछ खटास आ जाती है। And lastly conclusion, yes, because of the above areas mention in the body there are some frictions within India US relations, क्योंकि वो लोग भारत के आत्मसम्मान और हमारी प्रायोरिटी को नज़रअंदाज करते हैं या ध्यान से उसकी कदर नहीं करते। लेकिन साथ ही साथ आप कंक्लूजन में थोड़ा पॉजिटिव टोन भी डालिए कि as such we are great allies despite the frictions, कुछ हमने ये समिट किए, ये जॉइंट एक्सरसाइज कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं बोल सकते कि कोई दुश्मन बन गए हैं या, but yes there are some friction, but overall we are great friends. सूरज कब दूर गगन से, चंदा कब दूर किरण से, ऐसी सलमान खान और शाहरुख खान, करण जो, करण अर्जुन जैसी हमारी फ्रेंडशिप वैसे तो है।
ओके, सो इंट्रोडक्शन मैंने आपको पहले भी बोला बायलेटरल रिलेशन के टेम्पलेट रेडी होने चाहिए। तो इंट्रोडक्शन में आप ओरिजिन से बात करेंगे कि India and United States they are world's largest democracy and world's most powerful democracy respectively. USA is most powerful democracy बोलने में कोई हरकत नहीं, मिलिट्री पावर देख लो, इकोनॉमिक स्ट्रेंथ देख लो, they are there. So while their interest and relations were not always aligned with each other during the Cold War period, हमारे कुछ नॉन अलाइनमेंट की बात थी, उनकी बात थी कि हमारी गोद में बैठ जाओ, रशिया के खिलाफ लड़ो। So we were not always having positive relations during the Cold War, but the ties have greatly improved after the LPG reforms, क्योंकि इकोनॉमिक रिफॉर्म्स लिए फिर उनको अपना माल बेचना था, Coca Cola and Pepsi and everyone wanted to come in India. At the same time we find that in certain area India USA relations they suffer from some friction, कुछ खटास तो चलती है because of following factors बोल के फिर आप जाएंगे बॉडी के अंदर। बॉडी में सबसे पहले आप बात करें कि भारत की National एम्बिशन और प्रायोरिटी क्या है और वो यूएसए अपनी चीज़ों में कैसे मेंटेन नहीं करता है, as a result there is some friction. भारत की National एम्बिशन प्रायोरिटी क्या है? एक तो हमारा खुद का इकोनॉमिक डेवलपमेंट, दूसरा कि गरीबों का, फार्मर्स का, लोकल इंडस्ट्री का प्रोटेक्शन, उसके लिए सब्सिडी देनी पड़े, WTO से लड़ना पड़े, हम लड़ेंगे। We do not like interference in the domestic affair of other nation, दूसरे देशों में क्या गड़बड़ चल रही है हम उस पर टिप्पणी नहीं करते, and at the same time we expect reciprocal treatment from other countries. हमारा कश्मीर या अरुणाचल में क्या करना चाहिए वो आप हमको मत सिखाइए, ये भी हमारी एक प्रायोरिटी रहती है। We want a terror free India, internal security चाहिए हमें। We want to fight the global warming but at the same time common but differentiated responsibility. America और दूसरे विकसित देश ज़्यादा पैसा खर्च करें, हम अभी पूरी तरह से डेवलप नहीं हो पाए, so that is the tone here, वो हमारी प्रायोरिटी है। And at the same time USA की global strategy वो उनकी अपनी स्ट्रेटेजिक और इकोनॉमिक प्रायोरिटीज़ पर है। उनकी क्या प्रायोरिटी है सारी हमने एक्सप्लेन नहीं करनी, this is not 1200 words ऐसे पेपर। यहाँ पर सिंपली कि जैसे भारत की ये कुछ महत्वाकांक्षा है उसके सामने यूएसए की भी अपनी कुछ महत्वाकांक्षाएं हैं। Now you start in the body. Body part one में आप बात करेंगे नेशन स्पेसिफिक इशू कि जहाँ यूएसए की प्रायोरिटी भारत के साथ मैच नहीं होती, खटास आ जाती है। Consider the case of China and Pakistan. एक तरफ यूएसए चाहता है, they wish that India should grow as a regional super power in Asia to counter the Chinese influence. China के प्रभाव को कम करने के लिए भारत एक क्षेत्रिक महासत्ता बन जाए ऐसा वो चाहते भी हैं, थोड़ी मदद भी करते हैं, थोड़ा कुछ वेपन एक्सपोर्ट करेंगे, कुछ टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करेंगे। So one hand they are doing this, but at the same time जैसे ही ट्रेड रिलेशन की बात आए, क्लाइमेट चेंज की बात आए, तो भारत और चाइना को वो एक साथ एक जगह पर बिठा देते हैं, that both of them are not benefiting the USA interest. वो बोलते हैं कि भारत और चीन वाले अपनी बहुत सब्सिडी देते हैं और सस्ता माल बेचते हैं, हमारी लोकल इंडस्ट्री को नुकसान हो रहा है, so they will do protectionism, ज़्यादा टैक्स मांगेंगे। क्लाइमेट चेंज में again they are saying that India and China they are the most polluting countries और उनकी जिम्मेदारी होनी चाहिए, यूएसए पूरा ग्लोबल वार्मिंग से नहीं लड़ सकता। सो अगेन खटास आ जाती है।
इससे पहले भी भारत को यूएसए वाले Pakistan के साथ हाइफन कर देते थे कि India Pakistan मतलब ये उन दोनों को साथ साथ देखना चाहिए। तो अमेरिका की कोई भी पॉलिसी यूएसए के लिए बनती तो हमेशा वो डर डर के एक्शन लेते कि उससे Pakistan को क्या असर होगा। So at the because of those things also we did not have completely friction free relations with USA. वैसे अभी तो सीन बदला है, यूएसए अब India को अलग से देखता है, ऐसा हर बार नहीं डर डर के सोचते कि Pakistan वाले नाराज़ हो जाएंगे, because now India is a rising economic power. हमारे पास ऐसा बहुत बड़ा मास कंज्यूमर बेस है कि जहाँ पर गूगल भी, एप्पल भी, सब लोग अपने प्रोडक्ट्स बेचने चाहते हैं। तो अब Pakistan क्या सोचेगा, क्या करेगा, ऐसा अमेरिका डर डर के पॉलिसी नहीं बनाता। Now frictions in Afghanistan. America चाहता है कि अफगानिस्तान उसका एलाई बना रहे क्योंकि अफगानिस्तान में नेचुरल रिसोर्सेज हैं, अफगानिस्तान में मिलिट्री बेस बना है तो चाइना और रशिया के सामने लड़ाई में मदद मिल सकती है। But at the same time USA आजकल उनकी ऐसी पॉलिसी चल रही है कि वहाँ पर तालिबान में वो डिफरेंस कर रहे हैं, good Taliban and bad Taliban, और वो चाहते हैं कि गुड तालिबान के साथ यूएसए कुछ पीस डील कर दे कि आप अब से आतंकवाद नहीं करना और हम लोग यहाँ से अब अपनी सिक्योरिटी फोर्स विड्रॉ कर रहे हैं। भारत को ये बात पसंद नहीं है क्योंकि गुड तालिबान की भी बात करो वो भी भारत की इंटरनल सिक्योरिटी के लिए खतरा तो पैदा करते ही हैं। USA even wants that Afghanistan में भारत अपनी मिलिट्री सेंड करे, उसको मदद करे ताकि वहाँ पर पीस स्टेबिलिटी बनी रहे। लेकिन India की पॉलिसी ये रही है कि हम लोग यूनाइटेड नेशन की पीस कीपिंग फोर्सेस, वहाँ पर सबसे ज़्यादा आर्मी कौन भेजता है? India. लेकिन उसके अलावा खुद से बड़ा पुलिसमैन बन के हम हमारी आर्मी कहीं पर भेजना पसंद नहीं करते। इसके चलते again there is some USA की प्रायोरिटी इधर बदल जाती है और थोड़ी फ्रिक्शन आ जाती है। For similar reason USA India की प्रायोरिटी वो म्यांमार में भी हमेशा कोइंसाइड नहीं करती है। वो क्या है मसले वो लिखने की ज़रूरत नहीं, because in 250 words you can not explain each and every country, right. What about Iran, Syria, Saudi Arab? यहाँ पर India की प्रायोरिटी है कि हम ईरान के साथ अच्छे संबंध बनाए रखें ताकि वहाँ से हमें ऑयल और गैस की एनर्जी सिक्योरिटी मिले, और साथ ही साथ ईरान के ये चाबहार फोर्ट की पोर्ट की मदद से हम लोग अफगानिस्तान में भी अपना माल सामान बेच सके, कनेक्टिविटी बरकरार रहे। लेकिन सामने यूएसए की प्रायोरिटी कुछ अलग है, they want the denuclearisation of Iran, कि वो अपने न्यूक्लियर डेवलपमेंट बंद कर दे, क्योंकि उन्हें लगता है कि अगर ऐसा नहीं हुआ तो सऊदी अरेबिया और Israel जो कि यूएसए के काफ़ी अच्छे मित्र हैं उनको चैलेंजेस क्रिएट हो सकते हैं। And as a result USA ने India को बोला कि आप ईरान से ऑयल इंपोर्ट करना बंद कर दो।
ऑफकोर्स बाहर तो ऐसी बात चलती है they requested and we have complied, but अंदर ऐसी भी बात चलती है कि डर दिखाया गया कि ऐसा नहीं किया तो आपके ऊपर भी हम लोग एक्शन लेंगे। सो अल्टीमेटली 2019 मई महीने में भारत ने कंप्लाई किया, ओके हम लोग ईरान से ऑयल इंपोर्ट नहीं करेंगे। So again this is a friction area. Yemen, Libya, Syria, ये सब के अंदर कुछ ना कुछ डोमेस्टिक टर्मोइल चलती है। वहाँ पर यूपी यूएसए अपने फोर्सेस को भेजता है या फिर किसी लोकल पार्टी को वो पॉपअप कर देता है, पपेट गवर्नमेंट बनाने की कोशिश करता है। India को ये सारे काम पसंद नहीं, वो अपनी फोर्सेस वहाँ भेजता नहीं, डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में इंटरफियर करता नहीं, क्योंकि उन्हें लगता है भारत को कि ऐसा करने गए तो हमारी डायस्पोरा जो वहाँ है उसको कुछ खतरा हो सकता है। But USA has different set of priority, so again थोड़ा फ्रिक्शन आ जाता है। मित्रों, जैसे ये ईरान, सीरिया, सऊदी में है, वैसा ही क्यूबा और वेनेजुएला में भी थोड़ी थोड़ी कुछ इश्यूज़ हैं जहाँ पर हमारे मतभेद रहते हैं, लेकिन वो इधर लिखने की ज़रूरत नहीं। अगर ऐसे पेपर होता 1200 वर्ड्स तो आप लिख सकते हैं, बट बाकी ये वेनेजुएला और क्यूबा ये कोई इतना सीरियस मैटर नहीं है कि उसमें ग्रेट फ्रिक्शन आ जाए और हमारे हितों को बहुत तकलीफ हो। अनलाइक ईरान की, जहाँ पर यूएसए ने बोला कि ऑयल इंपोर्ट मत करो, so we are having some issues. Of course Venezuela से भी ऑयल इंपोर्ट के और वो सारे मसले हैं, बट वो सारी चीज़ें एक्सप्लेन करने गए तो अपना जो जवाब है वो you will run out of time and space before you reach some other important points. तो बॉडी पार्ट वन में हमने देखा कि कंट्री स्पेसिफिक इश्यूज जहाँ पर फ्रिक्शन क्रिएट होते हैं। Now some issues of economy and IPR and subsidies जहाँ पर friction क्रिएट हो रहे हैं। यूएसए की एक ऑर्गेनाइजेशन है यूएस ट्रेड रिप्रेजेंटेटिव्स, वो हर साल एक स्पेशल 301 रिपोर्ट निकालते हैं जहाँ पर ऐसे देशों का नाम लिखा जाता है जो कि यूएसए की मल्टीनेशनल कंपनियों के इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स को प्रोटेक्ट नहीं कर रहे हैं। तो हमेशा भारत के बारे में नेगेटिव लिखा जाता है कि it is not protecting the IPR of American companies, particularly pharma companies. But सामने आप देखिए भारत की भी मजबूरी है कि हमने जेनेरिक मेडिसिन को प्रमोट करना है। ये कुछ अमेरिकन कंपनी आपने कैंसर ड्रग के पेटेंट जब एक्सपायर होते हो तो थोड़ा उसके मॉलिक्यूल में चेंज करके वापस से नया पेटेंट लेने की कोशिश करते हैं और एक लाख दो लाख रुपए की दवाइयाँ बेचते हैं। Whereas we want that they should be cheap so that भारत के गरीब पेशेंट भी उसको अफोर्ड कर सके। So therefore we have to give compulsory licence to some companies to produce the drugs locally. तो कुछ फ्रिक्शन आ जाते हैं। भारत ने अपने एग्रीकल्चर, मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपोर्ट सेक्टर को प्रमोट करने के लिए सब्सिडी देनी पड़ती है। भारत के अंदर सोलर पैनल का डेवलपमेंट हो, सोलर एनर्जी डेवलप हो, इसलिए लोकल इंडस्ट्री को भी हम सब्सिडी या फर्स्ट प्रेफरेंस देते हैं, कुछ गवर्नमेंट प्रोक्योर कर रही हो तब। ये सभी मसलों में यूएसए भारत के खिलाफ जाकर वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में कंप्लेन करता है। तो on one hand we are saying that we have sort we are great allies, but यहाँ पर फ्रिक्शन आ जाता है क्योंकि उनकी प्रायोरिटी है कि हमारी इंडस्ट्री डेवलप हो, हमारी प्रायोरिटी हमारी इंडस्ट्री डेवलप हो।
यूएस स्टेट डिपार्टमेंट हर साल रिलीजियस फ्रीडम इंडेक्स निकालता है और उसमें भी भारत का नेगेटिव रिव्यू आता है कि यहाँ पर माइनॉरिटी राइट्स की प्रोटेक्शन नहीं हो रहा है, काउ विजिलांटिज्म बढ़ रहा है, अल्पसंख्यक समुदाय भारत में सुरक्षित नहीं है, ऐसी वो उधर बैठे बैठे हमको सर्टिफिकेट देते हैं। भारत को ये बिल्कुल पसंद नहीं है। India does not see any locus standi for any foreign government to give certificates on its constitutionally guaranteed secularism. तो ये एक मुद्दा भी आप कोट कर सकते हैं। एज अ रिजल्ट फ्रिक्शन आ जाता है, हम लोग तुरंत उसका काउंटर स्टेटमेंट डाल देते हैं। यहाँ पर मित्रों ये जवाब का ये पॉइंट इधर ही स्टॉप हो जाना चाहिए। फिर वहाँ आप आगे बढ़ के अमेरिका में क्या गलत हो रहा है उसकी टिप्पणी आपने नहीं करनी। कुछ लोग ज़्यादा भावुक हो जाते हैं कि अमेरिका वाले बोलते हैं भारत में अल्पसंख्यक समुदाय सुरक्षित नहीं है, तो इवन इन यूएसए आप जानते हैं कि ब्लैक पीपल के सामने बहुत सारी एट्रोसिटी हो रही है, उसको फेक एनकाउंटर में वाइट पुलिसमैन मार देते हैं और कोर्ट वाले उसको कुछ एक्शन नहीं लेते और वहाँ पर रायोटिंग हो रहा है वगैरह, मैक्सिकन और ये सब के बच्चों को छीन के वो जेल में फिट कर देते हैं, वो सब बात है। बट यहाँ पर प्रश्न क्या है, you focus simply on the USA और India की प्रायोरिटीज़ कुछ जगह पर मैच नहीं होती, उसकी आप बात करिए। अमेरिका में there is no need to give a long list of what is good and what is bad in USA, उसकी यहाँ पर प्रश्न नहीं है, we should not enter in that area. Again जिसकी ऐसी है कि आपका ये गलत वो गलत, तो वो अच्छी वाइब्स नहीं दे रहा है कि फ्यूचर में इंडियन फॉरेन सर्विस में ये आदमी कुछ अच्छा काम कर सके। We should not stoop and start giving certificates to anyone openly. मुद्दों को समझना चाहिए पर लिखना नहीं चाहिए। ऐसा भी एक और फ्रिक्शनल इशू है, weapon export and Russia. भारत आसपास ऐसे देशों से घिरा है जिनके साथ हमने युद्ध भी लड़े हैं, चाहे Pakistan हो चाहे चाइना हो। इसलिए हमारा डिफेंस पे खर्चा बहुत ज़्यादा रहता है। हमें डिफेंस के बहुत सारे टेक्नोलॉजी, वेपन्स, व्हीकल्स इंपोर्ट करने होते हैं। हम हमेशा कोशिश करते हैं कि एक जगह से सारा माल इंपोर्ट ना करें। We like to keep the options open. जहाँ पर एंड्रॉयड सिस्टम बेस्ड हो तो एंड्रॉयड का फ़ोन खरीदा, आईपैड का टैबलेट बेहतर है तो वो खरीद लिया। So like that we buy from Russia, USA, Israel, France and other nations. तो यूएसए को कुछ बार ये चीज़ राज नहीं आती। पर्टिकुलरली उन्हें डर लगता है कि हमने कोई मिसाइल या वेपन India को बेच दिया और उसका रिवर्स इंजीनियरिंग करके उसकी सारी टेक्नोलॉजी India वालों ने रशिया को शेयर कर दी, तो यूएसए और रशिया के बीच जब युद्ध होगा तो हमें नुकसान हो जाएगा। So as a result USA put some additional conditions regarding the technology transfer when selling arms and vehicles to India with apprehension कि वो टेक्नोलॉजी का मिसयूज होगा। कुछ बार उसके रिपेयर और उसके भी सारी सर्विस के चीज़ें हम करेंगे, India खुद नहीं कर पाएगा, and it create some frictions. And lastly the conclusion. मित्रों कंक्लूजन में हमने लिखना है yes because of above things there are some friction, but at the same time हमने नेगेटिव कंक्लूजन नहीं लिखना कि as a result our relations are facing a great challenge या बहुत ख़राब हो गए, that is not the case. तो थोड़े पॉजिटिव टोन पर आप लिखिए। Thus friction remains in certain areas because of the diverging priorities in economic and strategic interest, but at the same time these frictions have never been grave enough to cause any serious damage to our relationship. थोड़ी खटास तो हमेशा रहती है, बट कोई बहुत ख़राब हो गए संबंध ऐसा नहीं हुआ। USA has supported India's membership at NSG, Nuclear Supplier Group. Even UN, United Nations Security Council में भी India ऐसी वो पॉजिटिवली बोलते हैं। We are conducting regular defence exercises, naval exercises, air force exercises. We are holding 2+2 meetings. So it is proving that India and USA, they remain strong allies of each other despite such small frictions. तो ये अपना जवाब हो गया। अब यहाँ पर मिस्टेक क्या होती है, कुछ लोग ये ऐसा लिखना शुरू करते हैं कि black people's right are not protected in USA, और फिर भी यूएसए वाले भारत के अल्पसंख्यक समुदाय के बारे में सर्टिफिकेट डालते रहते हैं। This type of arguments are not asked. What is wrong with USA वो नहीं पूछा गया, उसकी मैक्सिको में पॉलिसी या कनाडा में पॉलिसी हमने नहीं लिखना है। You simply have to say what are the priorities of USA, और वो सब में भारत की प्रायोरिटी फिट नहीं होती है तो कुछ फ्रिक्शन आ जाता है। कुछ भी सर्टिफिकेट ये अच्छा ये बुरा सब लिखने की ज़रूरत नहीं। कुछ लोग एक्सेसिवली Pakistan और चाइना सेंट्रिक आंसर ही लिखेंगे कि उधर हमारे क्या फ्रिक्शन है। हमारे जवाब उससे ज़्यादा बड़े होने चाहिए। Intellectual property rights, pharma patents, right, protectionism and so many other issues you can mention. Logical structure आपने इशू के हिसाब से दे सकते हैं, कंट्री के हिसाब से दे सकते हैं, कुछ स्ट्रक्चर से चलना चाहिए। रैंडमली याद आया Pakistan, फिर अचानक से याद आ गया क्यूबा, ऐसा नहीं लिखना चाहिए। प्रायोरिटी होनी, सबसे पहले चाइना होगा, फिर Pakistan होगा, then some other things. You should go in that manner. Iran, Russia and China are the enemies of USA, और भारत उनके साथ अपने रशिया और ईरान का फ्रेंड बनना चाहता है, इसलिए तकलीफ आ जाती है। अगेन, कोई किसका दुश्मन है, एनिमी ऑफ दिस कंट्री, ये भाषा तो बिल्कुल ही इंडियन फॉरेन सर्विस के फ्यूचर ऑफिसर की नहीं होनी चाहिए। So always avoid this, this is the enemy, this is our friend, ये सब दे आर ग्रेट एलाई, ऐसा लिखना बेहतर है, उसमें कोई गड़बड़ नहीं, बट ये हमारा दुश्मन है, वो उसका दुश्मन है, ऐसे शब्द प्रयोग नहीं करने चाहिए। Type of question I will say this is a contemporary affairs question, span मैं कहता हूँ more than D minus two years, लंबी चौड़ी बातें हमने करनी थी। Difficulty level medium to tough, आप कितना पढ़ के जाते हैं, न्यूज़पेपर कैसे फॉलो करते हैं, इट डिपेंड्स। 15 मार्क का क्वेश्चन था, ज़्यादातर लोग 6 मार्क के आसपास उन्होंने लिखा होगा, ज़्यादातर Pakistan चाइना के आसपास ही उनके जवाब रहे होंगे। आपको ज़्यादा मार्क्स भी मिल सकते हैं अगर आपने ज़्यादा एग्जाम्पल्स दिए हैं, लॉजिकल स्ट्रक्चरिंग बनाया है, क्लीन लैंग्वेज है आपकी, ये इसका दुश्मन है, वो ब्लैक पीपल को प्रोटेक्ट नहीं करता, वो सब बातें नहीं लिखी हूँ, then you can expect better marks. So friends, we are done with the India Japan question, we are done with the India USA question. उसके बाद दो क्वेश्चन अभी बाकी हैं, but let us take a very small break for 3 minutes और उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। So a break for 3 minutes.